Hello and welcome back everyone, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं टाटा डब्ल्यूपीएल का मैच नंबर फाइव जो कि आज शाम को साढ़े सात बजे खेला जाने वाला है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और गुजरात जायंट्स वुमेन्स के बीच में। मैच रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा और प्लेइंग इलेवन और ड्राफ्ट टीम और जो है वेन्यू के रिगार्डिंग स्टैट्स सभी चीज़ें आपको जो है यहाँ पे बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप करे, और आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, कंजूसी नहीं करना, आपको सब्सक्राइब करना है। और गिव अवे है वीडियो में, तो पूरा वीडियो देख लेना। आपको गिव अवे का जो ज्वाइन करने का जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता दूंगा, तो ज़रूर जो है आपको पता चल जाएगा। तो पूरा वीडियो देखना स्किप करे बिना, ताकि आप कोई भी पार्ट बीच में मिस ना कर जाओ। स्टार्ट करते हैं, रिकॉर्ड्स को देखते हैं। यहाँ पे जो रिकॉर्ड्स हैं वेन्यू पे ओवरऑल देखो तो 123 के आसपास का एवरेज हमें दोनों इनिंग में मिला के देखने को मिलता है। टेम्परेचर काफ़ी ठीक है, यहाँ पे थोड़े बहुत क्लाउड्स है, स्कैटर्ड क्लाउड्स हैं, लेकिन ज़्यादा जो है बारिश के चांसेस नजर नहीं आ रहे। बैटिंग फ्रेंडली पिच आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन वुमेन्स मैचेस में अभी जो चार रिसेंट जो डब्ल्यूपीएल के मैचेस खेले गए हैं उनको देख लेते हैं, क्योंकि फिफ्थ मैच है और चार मैचेस ऑलरेडी हो रखे हैं, तो हमारे पास काफ़ी जो सफिशिएंट डेटा है वो अवेलेबल है, तो उसके बेसिस पे हम देखेंगे। रिसेंट जो मैच खेला है यूपी और दिल्ली कैपिटल्स, सॉरी यहाँ पे जो है उनके बीच में खेला गया था। यूपी वॉरियर्स ने 119 बनाया था और दिल्ली कैपिटल्स ने 123 यानी चेस कर लिया और 15 ओवर के अंदर अंदर चेस हो गया था। अब उससे पहले जो मैच हुआ था गुजरात और मुंबई के बीच में, उस मैच में भी 126 का टोटल था और वो भी चेज हो गया था और नियरली 18 ओवर के बाद जो है वो चेज हुआ। जो आरसीबी का मैच था यूपी के अगेंस्ट में, उस मैच में 157 का टोटल बनाया था आरसीबी ने और जो है उसको डिफेंड किया था, सिर्फ दो रन से जो है वो चूक गई थी चेजिंग साइड। लेकिन जो पहला मैच इस वेन्यू पे खेला गया था इस सीजन डब्ल्यूपीएल का मैच नंबर वन जो कि दिल्ली और मुंबई के बीच में खेला था लास्ट सीजन के फाइनल्स, उनका जो मैच है उस मैच में आप स्कोर देखो काफी बड़ा बना था 170 प्लस का और वो चेज भी हुआ। लेकिन जैसे आप अगर इसको रेट्रोस्पेक्ट में देखते हो तो आपको लगेगा ग्रेजुअली स्कोर धीरे धीरे कम होता आ रहा है, ज्यादा नहीं हो रहा है, कम होता आ रहा है। तो स्कोर्स जो है वो टोटल धीरे धीरे कम होते आ रहे हैं। तो मैं इतना आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक लो स्कोर एक्सपेक्ट कर रहे चलना, 130 150 के आसपास मॉडरेट कोई भी बन सकता है, 130 या 40 के आसपास में कोई भी टोटल बन सकता है और मोस्ट लाइकली चेज हो सकता है। ये भी एक चीज़ है, चेज हो सकता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें, पेसर्स ने यहाँ पे जो है कुछ इनिशियल कुछ मैचेस में अच्छा किया है परफॉर्मेंस, लेकिन धीरे धीरे स्पिनर्स का जो रोल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो आपको यहाँ पे अपनी टीम में, फैंटेसी टीम में स्पिन और पेस को इक्वल ट्रीट करने को मैं कहूँगा, इक्वल लेना। लेकिन अगर आप मान के चल रहे हो कि यहाँ पे स्पिनर्स ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं तो ज़्यादा स्पिनर्स को आप प्रेफर भी कर सकते हो। अगर आप स्टैट्स के बेसिस पे जाना चाहते हो तो थोड़ा स्पिनर्स अच्छा कर रहे हैं तो आप स्पिनर्स के जो यहाँ पे फेवर में कॉम्बिनेशंस बना भी सकते हो। अगर यहाँ पे स्टैट्स और भी कुछ सब्सटैंशिएट करना चाहूँ तो हेड टू हेड मैचेस को भी देख लेते हैं। कुल दो मैचेस खेले गए हैं, एक एक दोनों टीम्स ने जीते, एक गुजरात ने जीता है और एक आरसीबी ने जीता है। तो कोई भी यहाँ पे बड़ा जो यहाँ पे डिफरेंस दोनों टीम्स के बीच में देखने को नहीं मिल रहा। जो एक मैच जो आरसीबी ने जीता है वो चेस करते हुए जीता है और जो यहाँ पे गुजरात ने मैच जीता है वो डिफेंड करते हुए ग्यारह रन से जीता है, यानी आरसीबी चेस नहीं कर पाई थी।
लेकिन दोनों मैच काफ़ी बड़े हाई स्कोरिंग मैचेस थे और ये अलग वेन्यू थे, तो वहाँ पे चीज़ें अलग चल रही थी। लेकिन अभी ला अभी जो यहाँ पे मैचेस होने वाला है, ये जो मैच है ये आपको यहाँ पे एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे चीज़ें अलग है, थोड़ा लो स्कोर आपको बनता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं गुजरात के फेवर में एक हल्का सा आपको जो है कॉम्बिनेशन रखने को ग्रैंड लीग में जरूर रिकमेंड करूंगा। बाकी फेवरेट तो इस मैच में आरसीबी रहने वाले हैं। और हेड टू हेड कंपैरिजन में अगर आप देखो तो विनिंग चांसेस जो नजर आ रहे हैं वो हल्के से जो यहाँ पे आरसीबी के फेवर में ही दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन स्टिल उनके फेवर में हल्के से ऑड्स जो है देखने को मिल रहा है। और अगर आप यहाँ पे वेन्यू पे जो रिकॉर्ड्स हैं उनको देखते हो तो आपको एक चीज़ नोटिस में नोटिस करनी पड़ेगी। फर्स्ट इनिंग में 173 का जो है यहाँ पे एवरेज स्कोर रहता है, सेकंड इनिंग में 168 का ये लास्ट 10 मैचेस का डेटा है। इस वेन्यू पे लास्ट 10 मैचेस मेंस वुमेन्स और सब कुछ टी ट्वेंटी का डेटा है, तो ध्यान रखना। और एवरेज जो फोर लगते हैं वो 10 हैं पहला इनिंग में, सेकंड इनिंग में 9 है, यानी चौकों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है और छक्के भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहे, दोनों में लगभग बराबर ही जाते हैं। और विकेट्स में भी ज़्यादा नहीं है, बस एक विकेट ज़्यादा पहला इनिंग में गिरता है, सेकंड इनिंग में सिर्फ पांच विकेट गिरते हैं। ओके, ऑन एन एवरेज बात कर रहे हैं लास्ट दस मैचेस का। फैंटेसी पॉइंट्स भी अगर आप देखो तो मेरे को लगता है बैटिंग से और बॉलिंग से आपको काफ़ी जो बॉलिंग में आप कह सकते हो काफ़ी हद तक आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। पहला इनिंग में बॉलिंग से ज़्यादा अच्छा बॉलर्स ने परफॉर्म किया है, सेकंड इनिंग में थोड़ा कम परफॉर्मेंस है। तो सेकंड इनिंग के आप बॉलर्स इग्नोर करके पहला इनिंग के जो भी बॉलर्स बॉलिंग कर रहे हैं उनको आप प्रेफर कर सकते हो। और पेस और स्पिन के बीच में देखो, सेकंड इनिंग में जो पेस है उनका ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस है और स्पिन का पहला इनिंग में ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस है। तो ये आपको डिफरेंस पता चल रहा है। तो स्टैट्स के बेसिस पे आप इसको जो यहाँ पे अपने ग्रैंड लीग टीम में जो है इसको इंप्लाई कर सकते हो। प्रॉबल इलेवन डिस्कस कर लेते हैं। सूफी डिवाइन ओपन करेंगी आरसीबी की ओर से स्मृति मंधाना के साथ। Left hand right hand combination काफी अच्छा चल रहा है, तो आई थिंक मेरे को लगता है इसको बिगाड़ना नहीं चाहेंगे। लास्ट मैच में डिवाइन ने कम बॉलिंग कराई है, उस पर मैं आगे चल के बात करूंगा, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि बैटिंग में भी अगर एक कभी फॉर्म में दिख जाए तो ये इनका रौद्र रूप आप देख के जो है यहाँ पे कभी कभी बहुत ही <laughs> मतलब जो मेंस प्लेयर हैं उनसे भी ज़्यादा अग्रेसिव वे खेलती हैं कभी कभी जब फॉर्म में आ जाती हैं। सेम चीज़ एलिस पेरी के साथ भी है, लास्ट मैच में उतना अच्छा कुछ नहीं कर पाई, बैटिंग से तो कुछ खास नहीं हो पाया और बॉलिंग भी सिर्फ दो ओवर ही कराई थी। तो मे बी अगर आप, मैं आज सीबीसी बनाने वाला हूँ, मेरे को फॉर्म में इनके ऊपर भरोसा है, फॉर्म इनका अच्छा चल रहा है तो मैं ज़रूर इनको सीबीसी बनाऊंगा। बहुत सारे लोग सूफी डिवाइन के साथ जा रहे हैं, आप अगर जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। मंधाना बैटिंग सेक्शन से एक डिफॉल्ट चॉइस है, आप उनको ले लो। और अबिनेनी मेघना ने लास्ट मैच में बहुत अच्छा किया है और इनके परफॉर्मेंस के बेसिस पे लास्ट मैच में बहुत सारे लोग इनको मतलब ड्रॉप किए थे, लेकिन लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बाद अब इनको पिक करने वाले हैं। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आप इनको अगर ड्रॉप करो तो रिस्क लेकर ड्रॉप भी कर सकते हो, क्योंकि कंसिस्टेंसी इनके नहीं है। रिसेंट मैचेस में आप परफॉर्मेंस वगैरह पे देखो तो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, तो मैं रिस्क लेकर ड्रॉप करने की सोच रहा हूँ। आज के मैच में मैं ड्रॉप भी कर सकता हूँ, ध्यान रखना। लास्ट मैच में ऑल्दो इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है पचास प्लस की इनिंग खेल के। ऋचा घोष और जो यहाँ पे लास्ट मैच में इन्होंने काफ़ी अच्छा अग्रेसिव जो है यहाँ पे पार्टनरशिप किया मेघना के साथ, बहुत अच्छा जो यहाँ पे इनका पार्टनरशिप रहा था।
तो बहुत सारे लोग विकेट कीपर सेक्शन में बेथ मूनी और रिचा घोष दोनों रखेंगे, आप मैं रिकमेंड करूंगा दोनों रख लो, आपके लिए अच्छा चॉइस रहेगा, क्योंकि मूनी एक टॉप क्लास परफॉर्मर है और रिचा घोष का कोई कह नहीं सकते, क्योंकि एक नीचे आती हैं तो कभी रिक्वायरमेंट अगर रही तो शॉट्स वगैरह खेल के काफ़ी ज़्यादा स्ट्राइक रेट के साथ आपको ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स भी दे के जा सकते हैं, तो और विकेट कीपिंग भी करेंगे तो वहाँ से भी पॉइंट आपको अक्यूमुलेट करके दे सकते हैं, तो ज़रूर रख लेना, स्मॉल लीग के लिए आपके लिए सेफ रहने वाली है। जॉर्जिया वेयरहैम, सोफी मोलिनी, आप इन दोनों में से कोई एक रखने को मैं रिकमेंड करूंगा, क्योंकि एक लेग ब्रेक है, एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। मैं लेग ब्रेक ज़्यादा प्रेफर करूंगा। अगर आप एक स्पिनर लेना ही चाहते हो आरसीबी से तो मैं यहाँ पे आपको श्रेयांका पाटिल रिकमेंड करूंगा। अगर आप एक स्पिनर लेना चाहते हो तो मैं श्रेयांका पाटिल रिकमेंड करूंगा, और अगर आप एक फॉरेन अगर कोई स्पिनर लेना चाहते हो तो मैं जॉर्जिया वेयरहैम रिकमेंड करूंगा। मोलिनी बहुत ज़्यादा ऑप्शन आपके लिए अच्छा नहीं है। स्मॉल लीग में अगर आप रखना चाहते हो तो वेयरहैम ले लो, ग्रैंड लीग में आप चाहो तो सोफी मोलिनी को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और सिमरन बहादुर ज़्यादा कुछ बॉलिंग नहीं कराएंगे। शोभानी जो यहाँ पे शोभाना आशा है, उन्होंने लास्ट मैच में पाँच विकेट निकाले थे, बहुत अच्छा बॉलिंग कराया था, काफ़ी एक्सीलेंट इन्होंने बॉलिंग कराई थी, और जो रन्स को रोकने का जो मतलब काम किया उसमें बहुत बड़ा हाथ इनका भी था, और डेथ में डालेंगे तो ज़रूर जो यहाँ पे विकेट्स मिलने के चांसेस हैं, तो मिस मत करो। स्मॉल लीग में तो रखो ही रखो, ग्रैंड लीग में अगर आप चाहो तो सीबीसी बना सकते हो, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा हाईली रिकमेंड नहीं कर रहा। श्रेयांका पाटिल आप सीबीसी बना के ट्राई कर सकते हो। ऑल दो लास्ट मैच में बिल्कुल परफॉर्म नहीं किया, एक भी विकेट नहीं मिला इनको, लेकिन मैं श्रेयांका पाटिल को कैप्टन कैप्टन बनाने ग्रैंड लीग में रिकमेंड जरूर करूंगा, आप उनको बना सकते हो ग्रैंड लीग में। रेणुका सिंह एक अच्छी पेसर हैं और स्पेस का कहीं ना कहीं आप कह सकते हो प्रेजेंस इतना ज़्यादा जो है पे ऑब्स्ट्रैक्ट भी नहीं है, तो आप ज़रूर उनको रख के चलो स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में भी। और सीवीसी बनाने के लिए रिकमेंड नहीं कर रहा, लेकिन आप इनको टीम में एटलीस्ट ऐड करके चल सकते हो। प्रॉबल इलेवन गुजरात जायंट्स की ओर से क्या हो सकती है, फीबी लिचफील्ड ओपन करा सकते हैं बेथ मूनी के साथ। लास्ट मैच में इन्होंने वेदा कृष्णमूर्ति के साथ ओपन करा था, तो ये मेरे को नहीं लगता कि उतना अच्छा ऑप्शन था जो कि इन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया। मेरे को लगता है ये काफ़ी मिजरेबली जो है पे फेल हो गया, तो फीबी लिचफील्ड के साथ वापस ओपन कराना चाहिए। बेथ मूनी काफ़ी अच्छी बैटर है, लिचफील्ड का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है और बहुत बड़े रेट पे जो यहाँ पे फीबी लिचफील्ड को खरीदा है, चार नंबर पे खिला के कुछ खास इनका जो है होने वाला नहीं, तो मेरे को लगता है ओपन कराना चाहिए इस मैच में। दयालन हेमलता, हार्लिन ड्यूअर आपको तीन चार पे देखने को मिलेंगी। हेमलता कभी कभी नीचे भी आएंगी, ध्यान रखिएगा, हेमलता थोड़ा नीचे ही खेलती हैं। अभी तो चार पे खेल रही हैं, लास्ट मैच के जो है Playing11 के अकॉर्डिंग ये चार पे आई थी, और इस मैच में हो सकता है आपको छठे नंबर पे दिख जाए, क्योंकि वेदा कृष्णमूर्ति थोड़ा ऊपर खेल सकती हैं। काफ़ी सीनियर प्लेयर है वेदा कृष्णमूर्ति। दयालन हेमलता अभी नई नई आई हैं, यंगस्टर हैं, तो मे भी उतना ज़्यादा कुछ जो यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं है। अगर एक टफ कंडीशन की बात करें तो मैं इसीलिए वेदा कृष्णमूर्ति मैं सोच रहा था कि टफ कंडीशन में फिनिशर का रोल वेदा कृष्णमूर्ति को ज़्यादा सूट करता है, और इंडिया में भी जो खेलती थी तो ये थोड़ा नीचे ही खेला करती थी, तो मेरे को लगता है वेदा कृष्णमूर्ति को थोड़ा नीचे खिलाना चाहिए। एश गार्डनर आज के मैच में सीवीसी ऑप्शन के लिए प्राइमरी ऑप्शन है, बहुत सारे लोग इनको कैप्टन कैप्टन बनाने वाले हैं, तो उनको तो आप स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में भी लोगे। स्नेह राणा एक अच्छी ऑलराउंडर है, लेकिन अभी फिलहाल के लिए इनको बॉलिंग बहुत ज़्यादा नहीं मिलने वाली, तो ये चीज़ मान के चलना, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी जो फ्रंट लाइन बॉलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा है। कैथरीन ब्राइस इनकी सबसे मेन फ्रंट लाइन पेसर्स में से एक है, और मेघना सिंह जो है इनकी फ्रंट लाइन पेसर्स में से एक है। और अगर लिया तहुहू की बात करिए तो नए गेंद के साथ आपको देखने को मिल जाएंगी, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अग्रेसिव बॉलिंग कराती हैं लिया तहुहू, बाउंसर वगैरह बहुत अच्छे लगाती हैं।
तो ये तीन इनके जो है front line pace bowling option है। अगर स्पिन की बात करें तो लास्ट मैच में बैटिंग से तनुजा कंवर ने रन्स भी बनाए थे और जो है पे बॉलिंग भी कराई थी, और बॉलिंग से मेरे को लगता है आपके लिए इंपॉर्टेंट ज़्यादा है इस मैच में। बैटिंग भले मिले ना मिले, लेकिन मैं आपको इनको बॉलिंग से ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि लेके चलो, बॉलिंग चार ओवर पूरे कराने वाली है तो डेफिनेटली लेके चलो। आपके लिए स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करता हूँ तो फीबी लिचफील्ड, बेथ मूनी दोनों रखो, एश गार्डनर रखना चाहिए आपको, और कैथरीन ब्राइस और जो है तनुजा कंवर, ये आपकी टीम में होनी चाहिए। कैथरीन ब्राइस अगर आप चाहो तो छोड़ भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप आरसीबी का एक एक्स्ट्रा प्लेयर उठाना चाहते हो तो कैथरीन ब्राइस आप अपनी टीम से हटा भी सकते हो। वैसे में छह प्लेयर आपके आरसीबी के आप काउंट करके ले सकते हो। गिव अवे ज्वाइन करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, पहली बात तो सब्सक्राइब जो भी लोग नहीं किए हैं, रेगुलर गिव अवेस आ रहे हैं और रेगुलर आपको सारी चीज़ें देखने को मिल रही है, वीडियोस वगैरह ला रहे हैं, तो आप लोगों को सब्सक्राइब करना है, सपोर्ट करना है और लाइक करना है वीडियो को, जितना भी आप कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा दबा के लाइक करो। और जो यहाँ पे टेलीग्राम पे ज्वाइन करो, फाइनल अपडेट आपको वहीं पे मिलने वाला है और टीम भी वहीं पे मिलेगी और गिव अवे का रिजल्ट भी वहीं पे मिलने वाला है, सारी चीज़ें वहीं पे होंगी, तो मिस आउट मत करो। डिस्क्रिप्शन चेक करो, वीडियो के टाइटल पे क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन खुलेगा, वहाँ पे आपको पहला ही लिंक मिल जाएगा हमारे Telegram Channel का, ज्वाइन जरूर कर लो, वहाँ पे आपको रिजल्ट वगैरह मिल जाएंगे। और दस वो विनर को जो है सेलेक्ट करा जाएगा, पाँच सौ रुपये एक एक बंदे को मिलने वाला है। तो जाइए कमेंट सेक्शन में आप जो यहाँ पे कमेंट कर दीजिए और उसके बाद सब्सक्राइब करना है, पहले तो सब्सक्राइब लाइक करके उसके बाद कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करो और दस मिनट सेलेक्ट करेंगे हम लोग और दस मिनट्स को जो यहाँ पे गिव अवे मिलने वाला है। ये है मेरी अभी फिलहाल के लिए ड्राफ्ट टीम जो मैं लेके चलने वाला हूँ। एश गार्डनर को मैंने कैप्टन किया है, एलिस पेरी मेरी वाइस कैप्टन रहने वाली है। और वहीं पे अगर आप देखो तो बेथ मूनी को मैंने अपने विकेट कीपर में रखा हुआ है, ऋचा घोष का दोनों विकेट कीपर लिए है। ये थोड़ा मैं यहाँ पे स्मॉल लीग में सेफ होने के लिए आपको मैं दोनों विकेट कीपर रिकमेंड कर रहा हूँ, वरना स्मृति मंधाना और फीबी लिचफील्ड को लिया है। मेघना को मैंने नहीं लिया, सोबननी मेघना जो लास्ट मैच में बहुत अच्छा करके आई हैं उनको मैंने नहीं लिया। अगर आप लेना ही चाहते हो तो बेथ मूनी या ऋचा घोष की जगह उनको पिक कर सकते हो। मैंने जो स्पिन है वो बहुत ज़्यादा प्रीफर किया अपनी टीम में, इसीलिए मैंने तनुजा कंवर को पिक किया है, श्रेयंका पाटिल को पिक किया है और शोबाना आशा को पिक किया है। तीन स्पिनर्स मैंने अपने बॉलिंग से ऐड किए हैं और एक खाली जो यहाँ पे मैंने पेसर को लिया है जो कि रेणुका सिंह ठाकुर है, तो मैंने उनको लिया है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे लिया तहू भी अपनी टीम में प्रीफर कर सकते हो। जॉर्जिया वेरहैम आपके पास ऑप्शन है, अगर आप चाहो तो ऋचा घोष या स्मृति मंधाना या फीबी लिचफील्ड इनमें से कोई भी हटा के आप जॉर्जिया वेरहैम भी लेना चाहो। फ्लेक्सिबल प्लेटफॉर्म पे खेलो, मैं आपको ये हमेशा रिकमेंड कर रहा हूँ। फ्लेक्सिबल प्लेटफॉर्म यानी जहाँ पे आप दस एक का कॉम्बिनेशन बना सकते हो, तो वैसे प्लेटफॉर्म पे आप खेल के इस मैच में जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो ये है वीडियो और ये थे स्टैट्स और ये कुछ टीम थी जो आपके साथ मैंने वीडियो शेयर किया। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक जरूर कर दो और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हैं do subscribe and जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑल पे प्रेस कर लेना। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care.